हाय सो आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ मेरा तीन साल का एक्सपीरियंस शेयर करूंगा इंजीनियरिंग के फील्ड में। अब मुझे तीन साल हो चुके हैं as a engineering faculty of engineering physics, engineering mechanics and engineering graphics as well. तीन सालों में जो मैंने चीज़ें सीखी हैं, मेरे स्टूडेंट्स हर ब्रांच में हैं, ओके, हर ब्रांच में, ओके, तो जो मेरा एक्सपीरियंस है, सी डेफिनेशंस तो आपको मिल जाएंगी गूगल पे, डेफिनेशंस तो कोई भी पढ़ भी लेगा, बट मैं यहाँ पर आपको एक्सपीरियंस बेस्ड बातें शेयर करूँगा एंड वही सुनने में मज़ा आता है, राइट, है ना। एग्जाम्पल तौर पर जैसे एक फेमस क्वेश्चन है, सर बीई वर्सेस बीटेक में फ़र्क क्या है, राइट। जब हम सर फॉर्म भरते हैं तो कई कॉलेजेस में बीई लिखा रहता है, कई कॉलेजेस में बीटेक लिखा रहता है। सो मेजर फ़र्क लोगों को नहीं पता होता है। पता होता है तो गूगल वाला पता होता है। जैसे कि मैं आपको बताता हूँ बी वर्सेस बीटेक में क्या फ़र्क है। सो जो बीटेक होता है, बीटेक में बेसिकली प्रैक्टिकल पार्ट ज़्यादा होता है। क्या हो जाता है यहाँ पर, प्रैक्टिकल पार्ट आपका ज़्यादा हो जाता है। बी में क्या हो जाता है, बी में आपका थियोरेटिकल पार्ट ज़्यादा हो जाता है। So this is the ideal definition of BE, bachelors in bachelors in engineering versus BTech, okay, ये आइडियल डेफिनेशन है। तो जब स्टूडेंट्स फॉर्म भरते हैं तो कुछ स्टूडेंट बोलते हैं नहीं हमको तो सिर्फ बीटेक करना है, बीटेक करना है, क्योंकि आईआईटी के डिग्रीज को भी बीटेक कहा जाता है, राइट। सो उनको लगता है कि हम सिर्फ बीटेक यहाँ यहाँ वाला बढ़ेंगे, बट मैं आपको बता दूँ Mumbai University, Pune University में बीई वर्सेस बीटेक डेफिनेशन के लिए अलग है, सिलेबस वाइज देखोगे सब वैसा ही है। <laughs> ओके, सो अगर आप महाराष्ट्र का वीडियो, महाराष्ट्र के स्टूडेंट्स इस वीडियो को अगर देख रहे हैं तो कुछ भी फ़र्क नहीं है, बीई बी बीटेक स्पेलिंग में सिर्फ फ़र्क है, सिलेबस वाइज इतना ज़्यादा फ़र्क नहीं है, ओके, क्योंकि इतना आ, कोई अभी तक कोई कॉलेज अब तक उभरा नहीं है महाराष्ट्र में जो बीटेक को एकदम प्योरली जस्टिफाई कर सके, ओके। तो चलिए यही एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करूंगा ब्रांच वाइज। तो लेट्स स्टार्ट. सो कंप्यूटर की अगर हम बात करें तो कंप्यूटर में दो हिस्से आ जाते हैं। पहला पहला हिस्सा हो जाता है सॉफ्टवेयर, दूसरा हिस्सा हो जाता है हार्डवेयर। जैसे मनुष्य शरीर की बात करें तो मनुष्य शरीर में एक होती है फिजिकल बॉडी जो कि हो जाती है हार्डवेयर के समान, और एक हो जाता है मेंटल चीज़ जो कि हो जाती है यहाँ पे सॉफ्टवेयर के समान, राइट, माइंड हमारा मन। तो देखा जाए तो दोनों चीज़ें ज़रूरी हो जाती हैं। क्या हो जाता है, दोनों चीज़ें ज़रूरी हो जाती हैं रियल लाइफ में। बट अगर यहाँ पर ब्रांचेस की बात करूँ तो ब्रांचेस इसी आधार पे डिवाइड की गई हैं। एग्जाम्पल तौर पे सबसे पहली पहली ब्रांच हम बात करते हैं कंप्यूटर इंजीनियरिंग। सो जब ऑप्शन फॉर्म रिलीज होगा तो स्टूडेंट्स देखते हैं कि कंप्यूटर इंजीनियरिंग भी लिखा हुआ है, कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग भी लिखा हुआ है और सी एस बी एस लिखा हुआ है। फिर ऐसा सोचते हैं कि अरे अपने को लेना कौन सा है यार, <laughs> इंटरनेट पे तो हम सुनते आए थे कंप्यूटर इंजीनियरिंग, तो कंफ्यूज हो जाते हैं। मैं आपको बता दूं कंप्यूटर इंजीनियरिंग और कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग एक ही चीज़ है, okay. Computer engineering and computer science engineering एक ही चीज़ है, इसमें फ़र्क नहीं है। महाराष्ट्र लेवल की मैं बात कर रहा हूँ, हाँ, क्योंकि इंडिया में भी लोग वीडियोस देखते हैं, बट मैं थोड़ा सा आपको बताता हूँ।
दोनों एक ही हैं। सो कंप्यूटर इंजीनियरिंग में क्या होता है, आपको हार्डवेयर का पार्ट भी पढ़ना रहता है, प्लस आपको सॉफ्टवेयर का पार्ट पढ़ना रहता है। आपके सिलेबस में दोनों चीज़ें इंक्लूड होती हैं, दोनों, सॉफ्टवेयर भी इंक्लूड होगा, हार्डवेयर भी इंक्लूड होगा, दोनों स्टफ आपको कंपलसरी पढ़ने होते हैं। जबकि हार्डवेयर का पार्ट दूसरे ब्रांचेस में कहीं पर भी नहीं है। ओके, हार्डवेयर का पार्ट दूसरे ब्रांचेस में कहीं पर भी नहीं है, ना इसमें है ना इसमें है, कहीं पर भी आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो फिर कुछ लोग बोलेंगे सर ये फ़ायदे वाली बात है या नुकसान वाली बात है? सो एक नॉर्मल सी बात है, क्योंकि मैं आपको बता दूं इंडिया में जो जॉब्स का कल्चर है 99.9% लोग सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री में ही जाते हैं। आपने कभी अपने दोस्तों को भी नहीं सुना होगा कि कोई चिपसेट इंडस्ट्री में गया कि वो चिप्स बनाता है, right. So basically ICs design करता है, वो सब काम इलेक्ट्रॉनिक्स वाले लोग कर लेते हैं। सो हार्डवेयर आप पढ़ तो लोगे बट जॉब्स तो लोग सॉफ्टवेयर कंपनी में करते हैं। So it is a normal thing. Okay, focus आपको सॉफ्टवेयर वाले पार्ट पे ही करना पड़ेगा क्योंकि जॉब्स तो आपको उसी बेसिस पे मिलेंगी। So this is the first branch, computer engineering, और आप कह सकते हो कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग। काफ़ी लोगों को नहीं पता होगा, मैं आपको बता दूं फर्स्ट ईयर का सिलेबस सारी ब्रांचेस का सेम होता है। पहली ब्रांच में आप कुछ फर्स्ट ईयर में आप कोई भी ब्रांच ले लो, आपको फिजिक्स पढ़ना पड़ेगा, इंजीनियरिंग मैकेनिक्स पढ़ना पड़ेगा, इंजीनियरिंग ग्राफिक्स पढ़ना पड़ेगा, there is no other way. ठीक है, सो फर्स्ट ईयर का सिलेबस सेम होता है, यानी मैं कह सकता हूँ 25% सिलेबस तो सब लोग पढ़ते हैं, सब लोग 25% सिलेबस तो पढ़ते हैं। फिर आ जाता है second year, third year and fourth year. उसमें भी मैं आपको बता दूं, अगर पाँच सब्जेक्ट्स हैं, जैसे Mumbai यूनिवर्सिटी में पाँच सब्जेक्ट्स होते हैं, पुणे में छः होते हैं, पुणे में थोड़े से ज़्यादा होते हैं यूजुअली, एंड पुणे में ऑटोनॉमस कॉलेजेस भी बहुत हैं। सो बेसिकली ऐसा नहीं है कि सारे सब्जेक्ट्स अलग होंगे, फिफ्टी परसेंट सिलेबस तो कॉमन ही हो जाते हैं, चाहे आप I T ले लो, चाहे आप कंप्यूटर इंजीनियरिंग ले लो, आप कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग ले लो, या इवन आप कंप्यूटर साइंस ले लो, <laughs> आधे से ज़्यादा सब्जेक्ट्स आपके कॉमन ही हो जा, आधे सब्जेक्ट्स आपके कॉमन ही हो जाते हैं। ओके, चलिए, सो ये हो गया अपना फर्स्ट ब्रांच का डिस्कशन, जिसमें हमने देखा यहाँ पर हार्डवेयर भी है एज वेल एज सॉफ्टवेयर भी है। आ जाते हैं यहाँ पर दूसरे पार्ट के ऊपर, that is computer science. So computer science में आपका हो जाता है यहाँ पे कंप्लीट सॉफ्टवेयर का पार्ट। क्या हो जाता है यहाँ पर? हो जाता है कंप्लीट सॉफ्टवेयर का पार्ट। यहाँ पर आप पूरा का पूरा साइंस सीखते हो कि सॉफ्टवेयर के लेवल पे चीज़ें काम कैसे करती हैं। जैसे पीसी स्टार्ट होता है तो स्टार्ट होने का क्या प्रोसेस है आपको पता होगा, जब फॉर्मेट लगता है तो सी ड्राइव में लग जाता है, तो कहा जाता है कि सी ड्राइव में डेटा को स्टोर नहीं करो, ये क्या प्रोसेस है, राइट। सो बेसिकली पूरा का पूरा जो प्रोसेस है कि फंक्शन कहाँ पर है, सब चीज़ें, वो सॉफ्टवेयर का सारा का सारा पार्ट आपका आ जाता है कंप्यूटर साइंस सब्जेक्ट के अंदर। ओके, सो यहाँ पर आपको हार्डवेयर का पार्ट नहीं पढ़ना पड़ता है। सो मैं आपको कह सकता हूँ यहाँ पर एक्स्ट्रा चीज़ें आप कम पढ़ते हो, क्योंकि हार्डवेयर वैसे भी यूज़ नहीं होता है 99% परसेंट लोगों के लिए। तो this is the software based part and यही है जो आप सुनते रहते हो C S C S C S अपन सी एस करेंगे, फिर कोडिंग करेंगे एंड वगैरह वगैरह। So this is the basic thing okay चलिए सो ये हो जाती है हमारी यहाँ पर दो ब्रांचेस सो सी एस अलग है सी ई और सी एस ई एक ही है, ठीक है? सी एस में आपको सिर्फ सॉफ्टवेयर का पार्ट करना है, जबकि यहाँ पर आपको सॉफ्टवेयर प्लस हार्डवेयर दोनों करने हैं। आ जाते हैं हमारी थर्ड ब्रांच के ऊपर, जो कि हो जाता है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी यानी IT branch. सो मैं आपको एक बात बता दूँ, एंड गोल जो भी है, ओके, जो आपका एंड गोल है, जितने भी स्टूडेंट्स इंजीनियरिंग ले रहे हैं, मेजॉरिटी स्टूडेंट्स में वर्ड यूज़ करूं, एंड गोल जो भी होता है, एंड गोल हो जाता है यहाँ पे सॉफ्टवेयर कंपनी में जॉब लेना, right. Most of the students उसी वजह से जॉब करते हैं, हम उसी उसी वजह से पढ़ते हैं। अभी आप ऐसा मत बोला हम तो स्टार्टअप करेंगे, हाँ ठीक है करना, बट मेजॉरिटी लोग यही सोचते हैं कि अपना एंड गोल होगा एक सॉफ्टवेयर कंपनी। तो बेसिकली जब सॉफ्टवेयर कंपनी आपको जॉब देने आती है तो वो ब्रांचेस के बारे में डिफरेंशिएट नहीं करती है, okay. So third year of engineering sem six में प्रवेश हो जाता है आपकी कंपनीज का। एंड कंपनीज जब भी आती हैं तो ऐसा कुछ नहीं होता है कि सी एस वाले बंदे आओ या सिर्फ सी एस ई वाले बंदे आओ या सी ई वाले बंदे आओ, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। सो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी कौन से लोग लेते हैं जिनको पढ़ना तो कंप्यूटर इंजीनियरिंग ही था या कंप्यूटर साइंस ही उनको करनी थी, बट मार्क्स कम आ गई, है ना, क्या कम आ गया, मार्क्स कम आ गया। सो बेसिकली वो लोग क्या करते हैं, वो लोग ऑब्वियसली बात है जाते हैं इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में। तो क्या ऐसा है क्या इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी ले लिया तो कि लाइफ अलग हो जाएगी? ऐसा कुछ भी नहीं है, ओके। मेरे जो फ्रेंड्स थे, मेरे ज़माने के जो दोस्त थे, तो उसमें से IT वाले भी थे, उसमें कंप्यूटर इंजीनियरिंग वाले भी थे, उसमें कंप्यूटर साइंस वाले भी थे, तो मैकेनिकल वाले भी थे, तो दूसरे भी थे, सब लोग एक ही साथ कंपनी में बैठे थे। अभी एक ही कंपनी में तीन चार ब्रांच वाले लोग जॉब करते हैं। कंपनी का नाम है J P Morgan. Okay, so basically मैं वही बता रहा हूँ, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी अगर मार्क्स कम आ जाए, लोग कमेंट्स में पूछते हैं सर मेरा कम मार्क्स आया है, ड्रॉप ले लूँ क्या, सर मेरा मार्क्स बहुत कम आया है, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है, मैं आगे कैसे कर पाऊँ। अरे भाई तुम IT डाल दो, टेंशन ही नहीं है, okay. So basically information technology जब लो मार्क्स आ जाती हैं तो फिर स्टूडेंट्स को मिल जाता है, ओके। फॉर्म अकॉर्डिंगली अगर आप भरोगे तो मिल जाता है। नो डाउट इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के सब्जेक्ट्स भी कुछ ऐसा होते हैं, जैसे कि यहाँ पर आपको नेटवर्किंग के बारे में अच्छा खासा जानना पड़ता है। आपको पता होगा कोविड के समय पे सब चीज़ें बंद हो गई थी, बट IT वालों के जॉब्स बंद नहीं हुए थे, because internet के थ्रू नेटवर्किंग तो हर जगह चालू थी, राइट। सो बेसिकली यहाँ पर कुछ सब्जेक्ट्स आपके एक्स्ट्रा हो जाते हैं। अगेन फर्स्ट ईयर तो सेम है, सेकेंड ईयर भी आधा सेम है, वही मैं बता रहा हूँ। थर्ड फोर्थ ईयर के आपके कुछ सब्जेक्ट्स पूरे के पूरे आ जाते हैं इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी पे बेस्ड, तो थोड़े सब्जेक्ट्स यहाँ पर आपके एड ऑन हो जाते हैं, ओके। बट मैं आपको बता दूं, ऐसा कुछ भी भेदभाव मत करना कि सी एस ऊपर है, IT नीचे है, ऐसा कुछ भी नहीं है। एंड गोल में आपको कुछ भी डिफरेंशिएशन ऐसे देखने को नहीं मिलेगा। ओके, चलिए बढ़ते हैं आगे की तरफ, बात करते हैं यहाँ पे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बारे में। अब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मशीन लर्निंग कुछ ऐसा है कि एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को आप कंसीडर कर सकते हो ऐसे एक बड़ा एक सर्कल। ओके, सो ये बड़ा सर्कल क्या है? बड़ा सर्कल आपका हो जाता है यहाँ पर आपका artificial intelligence branch. Machine learning क्या हो जाता है? मशीन लर्निंग आपका आ जाता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के अंदर। ओके, मशीन लर्निंग किसके अंदर आ जाता है? मशीन लर्निंग आ जाता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के अंदर। अब मैं आपको एक बात बता दूं, artificial intelligence, machine learning, data science and cyber security and even IoT and robotics, ये जितनी भी ब्रांच हैं, एक दो तीन चार पाँच छः ब्रांचेस, तो ये जो छः ब्रांचेस हैं, ये छः ब्रांचेस हमारे मुंबई और Pune University में इंट्रोड्यूस हुई थी 2019 में। कब इंट्रोड्यूस हुई थी? इंट्रोड्यूस हुई थी कोविड पीरियड में, आप बोल सकते हो 2019 2020 में ये ब्रांचेस इंट्रोड्यूस हुई थी। अब जब ये ब्रांचेस इंट्रोड्यूस हुई थी तो यूट्यूब पे ऐसा फैल गया था कि नया ब्रांच है, नौकरी कौन देगा, जॉब मिलेगा ही नहीं, बराबर। तो ऐसा एकदम फैल गया था कि नया ब्रांच है, किसी को पता ही नहीं है जॉब्स हैं भी कि नहीं है। सो बेसिकली स्टूडेंट्स ने फॉर्म में ब्रांचेस डाली ही नहीं। ओके, तो सीट्स खाली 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 रह गई। <laughs> ओके, जबकि ऐसा कुछ फ़र्क है नहीं एज सच। ओके, मैं आपको बताऊंगा थोड़े दिनों में जब सीरीज़ आगे बढ़ेगी हमारी। फिर 2021 में भी ऐसा ही हुआ, सब मुझे मैसेज कर रहे थे पर सर 2020 वालों की फर्स्ट बैच 2024 में पूरी होगी, जब उनको जॉब्स मिलते हैं तभी हमें ये ब्रांच लेना चाहिए, है ना। जॉब्स तो मिले हैं पहले, बट मैं आपको बता दूं ऐसा कुछ भी नहीं है। तो जिन लोगों का मार्क्स कम है, इवन आप लोग ये ब्रांचेस के लिए भी जा सकते हो, या जिन लोगों का मार्क्स ज़्यादा है, अब 2023 चल रहा है, 2023 में एआई ओवरकम कर गया है काफ़ी चीज़ों को, तो मेरे हिसाब से अब स्टूडेंट्स वो मेंटेलिटी के नहीं है कि पहला बैच ही इस ब्रांच का ख़त्म नहीं हो तो हम कैसे लें। अब तो उल्टा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सबको पता है कि उसकी वैल्यू कितनी ज़्यादा है, right. So artificial intelligence, machine learning, data science, cyber security and IoT and robotics, ये न्यू ब्रांचेस हैं, काफ़ी कम कॉलेजेस में मिलेंगी। तो बेसिकली यहाँ तक ठीक है। ओके, साइबर सिक्योरिटी और इसके बारे में हम चलो बाद में बात करते हैं। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मशीन लर्निंग, चलिए देखते हैं हम यहाँ पर सबसे ज़्यादा मेजर सब्जेक्ट कौन सा लगेगा। तो ये जो भी चारों ब्रांचेस मैंने बताई, यहाँ पर आपका कैलकुलस बहुत ज़्यादा डोमिनेट करेगा, काफ़ी ज़्यादा मैथमेटिक्स आपका स्ट्रांग होना चाहिए। मैथमेटिक्स अगर आपका स्ट्रांग है तो आप इजीली चीज़ों को कवर कर सकते हो। स्टूडेंट्स का क्या होता है, जब भी वो लोग सोचते हैं इंजीनियरिंग, वो लोग बोलते हैं अपने को कोडिंग करना है, कोडिंग करना है, सर मैं कोडिंग सीख लूँ क्या, सर वैकेशन है फटाफट से कोडिंग कर लूँ क्या। पर मैं आपको बता दूँ, कोडिंग सीखने से पहले आपको मैथमेटिकल लॉजिक्स लगाने प्रॉपर वे में आने चाहिए।
एग्जाम्पल तौर पे एक फेमस एग्जाम्पल है, अगर मुझे मेरे घर से लेकर के किसी जगह पे जाना है, राइट, मुझे मेरे घर से लेकर के किसी जगह पे जाना है, सो मैं क्या करूँगा, मुझे शॉर्टेस्ट डिस्टेंस चाहिए, तो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस फाइंड करने के लिए पहले मुझे मैथमेटिक्स लगाना पड़ेगा, राइट, है ना, पहले मैथ्स लगाने आना चाहिए। अगर मुझे मैथ्स लगा दिया मैंने, मैंने डिस्टेंस वैल्यू कैलकुलेट कर दी, उसके बाद मैं उस मैथ्स को कन्वर्ट कर दूंगा किसी लैंग्वेज में। वो लैंग्वेज को आप सी बोल सकते हो, उस लैंग्वेज को आप सी प्लस प्लस बोल सकते हो, उसको आप पाइथन कह सकते हो, जावा, जो आपको मन करना है आप कह सकते हो, वो इवेंचुअली आपको पता चलेगा। बट पहले आपको मैथमेटिक्स आना चाहिए ना, है ना। लैंग्वेज सीख तो लिया बट लॉजिक, दिमाग तो लगाना है ना, तो पहला स्टेप दिमाग लगाना है। तो बेसिकली ये जो मैंने ब्रांचेस बताई यहाँ पर मैथमेटिक्स स्ट्रांग होना चाहिए। सो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का मतलब क्या होता है, purely the branches based on logic and algorithm, है ना। सो एल्गोरिदम्स आपके हो जाते हैं यहाँ पर जनरलाइज। क्या हो जाते हैं यहाँ पर, हो जाते हैं जनरलाइज। जबकि मशीन लर्निंग की बात करूँ तो मशीन लर्निंग आपका हो जाता है एक सब डोमेन। क्या हो जाता है, हो जाता है एक सब डोमेन। एग्जाम्पल तौर पे मशीन लर्निंग में मैं क्या बोल सकता हूँ, मैं बोल सकता हूँ टेस्ला कार। तो टेस्ला कार बेसिकली क्या है, टेस्ला कार एक मशीन है। जैसे जब टेस्ला इंडिया में आई थी तो <laughs> टेस्ला के मॉनिटर पे आगे बैलगाड़ी चल रही थी, ओके, तो टेस्ला कार समझ ही नहीं पा रही थी ये क्या है, तो उसको कभी ट्रक दिखा रही थी, कभी साइकिल दिखा रही थी, कभी बाईसाइकिल दिखा रही थी। बैलगाड़ी टेस्ला कार वालों ने कभी सोचा भी नहीं था कि अपने को उधर डालना पड़ेगा। तो मशीन लर्निंग सो है एल्गोरिदम सी, बट किसी स्पेसिफिकली चीज़ के लिए बनाए गए हैं, स्पेसिफिकली किसी मशीन के लिए डिज़ाइन की गए हैं। Okay, so artificial intelligence and machine learning का अगर आप सिलेबस भी देखोगे तो आपको अच्छा खासा मैचिंग वहाँ पर भी नजर आएगा। सो एआई एक बड़ा डोमेन है, मशीन लर्निंग उसके अंदर छोटा डोमेन है। क्या दोनों में स्कोप है? यस, दोनों में स्कोप है, कोई टेंशन की बात यहाँ पर ऐसा सच नहीं है। सर क्या हम ले सकते हैं? यस, आप ले सकते हो। सर हमारा मार्क्स कम है, मिलेगा क्या? ले सकते हो। देखो क्या होगा, जो होशियार लोग हैं, ओके, होशियार लोग हैं जो दुनिया को फॉलो करते हैं, वो C S I T A I, C S I T A I वही डालते रहेंगे। तो जिन लोगों का मार्क्स कम है वो मशीन लर्निंग से शुरुआत कर सकते हो, तो मिल सकता है आपको। अभी फिर यूट्यूब पे कमेंट आता है, सर आपने ऐसी ऐसी बातें बता के सीट्स फुल करवा देते हो। अरे <laughs> तो तुमको भी तो मेरे थ्रू ही पता चला ना। <laughs> ओके चलिए, सो बढ़ते हैं आगे की तरफ, बात करते हैं यहाँ पे डेटा साइंस के बारे में। सो डेटा साइंस का <laughs> लॉजिक कैसा होता है? सो डेटा साइंस का लॉजिक यहाँ पर हो जाता है सबसे one of the most rising branch है ना, one of the most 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 rising branch. आज के ज़माने में इस ब्रांच को, जो भी ये ब्रांच से पास आउट होकर निकलता है उसको कहा जाता है डेटा साइंटिस्ट। तो बेसिकली साइंटिस्ट का पदवी दिया जाता है। किसका पदवी दिया जाता है यहाँ पर? साइंटिस्ट का पदवी दिया जाता है। डेटा साइंस के छात्रगणों को साइंटिस्ट का पदवी दिया जाता है। आजकल सब चीज़ें डेटा है। मैं उस दिन अपनी फ्रेंड से बात कर रहा था तो मैंने बोला यार ट्रफल पेस्ट्री खाने का मन कर रहा है। बैक आया मुझे इंस्टाग्राम पे ट्रफल पेस्ट्री का ऐड आ गया, मेरा दिमाग ख़राब हो गया। <laughs> मैं बोला भाई क्या ये? <laughs> लग रहा है फ़ोन पे ही बात करना पड़ेगा आज से राइट सो बेसिकली डेटा का खेल है कीवर्ड्स का खेल है। सो बेसिकली यहाँ पर डेटा ही है सब चीज़ें राइट सब चीज़ें डेटा है। स्टूडेंट्स को अभी के टाइम पे देखना बहुत सारे कॉल्स आना चालू हो जाएँगे। मैं लिख के देता हूँ आप लोगों को इतने सारे कॉल्स आना चालू हो जाएँगे। आपको कॉलेजेस फ़ोन करेंगे थोड़े समय में। देखना आप लोग फेस करोगे, जिन जो लोग फेस कर रहे हो कमेंट में बताना। जब भी आपका परसेंटाइल रिलीज हो जाएगा ना, आपको बहुत जने फ़ोन कॉल करेंगे कि हम इस कॉलेज से बोल रहे हैं, हम उस कॉलेज से बोल रहे हैं, क्या है ये? ये बेसिकली डेटा है राइट कहीं ना कहीं आपने डेटा दिया था, डेटा वो यूज़ में आ रहा है उसका एप्लीकेशन यहाँ पर हो रहा है। सो इंटरनेट तो पूरी की पूरी डेटा बेस ही चलती है। एड्स अभी हर जगह पे आ गए, इंस्टाग्राम, फेसबुक, डेटा मैनेज करना, लोगों को क्या पसंद है क्या नहीं पसंद है, यूट्यूब एड्स, ये वो। सो डेटा साइंस तो आज के टाइम पे बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है। डेटा साइंस करने का दूसरा तरीका भी हो जाता है बीएससी और एमएससी के बाद, ओके, यानी बीएससी करके देन आप एमएससी कर सकते हो डेटा साइंस में, तो भी तरीका हो जाता है। बट एक एमएससी के स्टूडेंट को एक अलग ही नज़रिए से देखा जाता है और इंजीनियर को एक अलग ही नज़रिए से देखा जाता है। So yes, data science is different from all these things, है ना, इनसे अलग है। डेटा साइंस में क्या लगता है, डेटा साइंस में आपका डोमिनेट करता है प्रोबेबिलिटी, स्टैटिस्टिक्स, ये सब चीज़ें यहाँ पर अच्छा खासा डोमिनेट करती हैं। तो बेसिकली ये ब्रांच थोड़ा सा आपका सेग्रीगेट हो जाता है। क्या हो जाता है, थोड़ा सा यहाँ पर सेग्रीगेट हो जाता है। चलिए बात करते हैं यहाँ पर अभी तीन ब्रांचेस और दो ब्रांचेस और के बारे में। साइबर सिक्योरिटी, साइबर सिक्योरिटी बहुत कम लोग लेते हैं, इसके कॉलेजेस भी बहुत ज़्यादा कम हैं, ओके। बट क्या जॉब मिलता है? यस, जॉब का टेंशन नहीं है। अगर आप ऐसा कहीं सेचुरेट खुद को नहीं करना चाहते हो, कई बार क्या होता है लोग सेचुरेट करते हैं, जैसे कोई बोलेगा सर मैं पुणे में रहता हूँ, मेरा मन है मैं पुणे में ही पढ़ूँ, मेरा मन है मैं पुणे में ही जॉब करूँ, ओके, तो ऐसे कुछ लोग होते हैं। तो बेसिकली साइबर सिक्योरिटी के लिए थोड़ा सा आपको सिर्फ एक्सपांड होना पड़ेगा। पैन इंडिया अगर आप एक्सपांड होने के लिए तैयार हैं तो फिर जॉब सिक्योरिटी में इतना ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आता है। सो साइबर सिक्योरिटी में बेसिकली क्या लॉजिक होता है, लॉजिक वही है, आपको क्लाउड प्रोटेक्शन करना है, बरोबर, आपको पासवर्ड प्रोटेक्शन करना है। आजकल नया नया फीचर आ गया है सजेस्टेड पासवर्ड, तो बेसिकली जिस लाइब्रेरी में वो स्टोर होते हैं, जिस क्लाउड में वो स्टोर होते हैं, तो बेसिकली उनसे रिलेटेड आपको काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आगे मिलती है। अगेन इसका जो सिलेबस हो जाता है अलग हो जाता है। मैं सिलेबस यहाँ पर बता नहीं रहा हूँ, ऐसे बताऊँगा तो तीन चार घंटे लग जाएंगे। किसी भी चीज़ का आपको सिलेबस जानना है सिर्फ लिखो cyber security Mumbai university syllabus, Google पे जाके cyber security S P P U Savitribai Phule Pune university, जिनको फुल फॉर्म नहीं पता है सिलेबस आपको आ जाएगा। तो साइबर सिक्योरिटी थोड़ा सा अलग है, ओके, थोड़ा सा अलग ब्रांच हो जाता है, बट अगर आपको इंटरेस्ट है उन सब चीज़ों में तो आप प्रोसीड कर सकते हो। ये भी इसी से रिलेटेड इंस्टाग्राम पे आ जाता है एथिकल हैकिंग, राइट। फिर कुछ लोग बोलते हैं सर साइबर सिक्योरिटी करके मैं एथिकल हैकर बन जाऊं फिर स्कोप है क्या? तो बेसिकली ऐसा नहीं होता है।
जो एथिकल हैकिंग आप देखते हो, हैकिंग भी तीन प्रकार की होती है। एक होती है वाइट कॉलर हैकिंग, एक हो जाती है ब्लैक कॉलर हैकिंग, राइट, है ना, और तीसरी हो जाती है उन्हीं के बीच में। तो वो हैकिंग वैकिंग जो आप देखते हो that is a different thing. आप ऐसा एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हो कि Mumbai University के सिलेबस में आपको सिखाएंगे कि हैक कैसे करते हैं चीज़ों को, राइट, है ना। तो ऐसा मतलब हवे में मत आ जाना, काफ़ी लोग इसके वजह से घुस जाते हैं कि मैं इसका अकाउंट हैक करके इससे बदला लूँगा ना। ओके, सो साइबर सिक्योरिटी एक अलग ब्रांच है, आप सिलेबस चेकआउट कर सकते हो, एंड इवेंचुअली यहाँ पर प्रोसीड कर सकते हो। आ जाते हैं फाइनली हमारी लास्ट ब्रांच पहले वाले डोमेन में, राइट, पहले वाले डोमेन में हमारी last branch internet of things और रोबोटिक्स। तो बेसिकली ये वाली ब्रांच कैसे हो जाती है, ये वाली ब्रांच हो जाती है यहाँ पर स्मॉल स्मॉल प्रोजेक्ट्स के ऊपर। क्या हो जाती है यहाँ पर, हो जाती है स्मॉल स्मॉल प्रोजेक्ट्स के ऊपर हो जाती है, यानी कि छोटी छोटी चीज़ों के ऊपर। जैसे अगर आपने कुछ ऐसा छोटा सा सिस्टम बनाया कि अगर टांकी यहाँ पर फुल हो गई तो यहाँ से कुछ ऐसा सायरन बजे, या मतलब वो तो बच्चों वाले प्रोजेक्ट हो गए, बट इंटरनेट ऑफ थिंग्स इसमें सब छोटी छोटी प्रोजेक्ट्स होते हैं। सी रोबोटिक्स, रोबोटिक्स का मतलब क्या है, रोबोटिक्स का मतलब होता है आप कोई मशीन बना रहे हो, राइट, किसी स्मॉल पर्पस के लिए, तो वही हो गया यहाँ पर स्मॉल स्मॉल प्रोजेक्ट। तो इंटरनेट ऑफ थिंग्स और रोबोटिक्स में क्या हो जाता है, आपका प्रोजेक्ट बेस्ड वर्क हो जाता है। अब इंटरनेट ऑफ थिंग्स और रोबोटिक्स बहुत कम लोग लेते हैं, ओके, बहुत ज़्यादा कम लोग लेते हैं, इतने ज़्यादा लोग यहाँ पर नहीं लेते हैं क्योंकि इसमें थोड़ा सा जॉब रिलेटेड इश्यूज आ सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर प्रोजेक्ट वर्क है, प्रोजेक्ट यहाँ पर कंप्यूटर रिलेटेड इतना नहीं है, है बट दोनों डोमेन में है, ओके। तो जिनको प्रैक्टिकल नॉलेज पसंद है वो लोग एक बार सिलेबस चेक कर सकते हैं, बट स्टिल थोड़ा सा वियर्ड ब्रांच हो जाता है, इसकी वजह से इसके कॉलेजेस भी बहुत कम हो जाते हैं, ओके। एंड जो मेरे स्टूडेंट्स ने लिया है वो अब तक पास आउट नहीं हुए हैं, तो उसके बारे में मैं कुछ ज़्यादा प्रिडिक्ट यहाँ पर नहीं करूँगा। फाइनली बढ़ते हैं आगे हमारी दसवीं ब्रांच के ऊपर, एंड यहाँ से जॉबलेसनेस की शुरुआत हो जाती है। <laughs> यहाँ से शुरुआत हो जाती है दमदार लोगों की, है ना, जो इन ब्रांचेस को सिलेक्ट करते हैं, मैं सैल्यूट करता हूँ उन लोगों को। सो बेसिकली कुछ प्रॉस कॉन्स यहाँ पर मुझे अलग ही थोड़े से यहाँ पर बताने पड़ेंगे। इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन बीच में है, सो यहाँ पर मैंने आपको बता दिया जॉब्स का इतना ज़्यादा टेंशन नहीं होता है। इस तरफ अगर आप जाओगे तो इस तरफ कुछ टेंशन नहीं होता है, बीच में आ जाता है आपका ई एन टी सी, एंड उसके बाद यहाँ पर अगर आप देखोगे तो बेसिकली उसके बाद यहाँ से आपका थोड़ा सा जॉब रिलेटेड इश्यूज आ जाते हैं, तो उस पर भी मैं आपको मेरे शब्द बताऊंगा कि कैसे उन सब चीज़ों से आप यहाँ पर डील कर सकते हो। So basically electronics and telecommunication आपका हो जाता है एक ऐसा ब्रांच जिसमें इलेक्ट्रॉनिक्स के बारे में भी आपको सीखने को मिलता है, एज वेल एज कम्युनिकेशन के बारे में भी आपको सीखने को मिलता है। ऐसी बहुत सारी ब्रांचेस और भी आपको देखने को मिलेंगी पुणे के ऑटोनॉमस कॉलेजेस में, जहाँ पे थोड़ा सा पार्ट आपका हो जाएगा इलेक्ट्रॉनिक्स का और थोड़ा सा पार्ट आपका यहाँ पर हो जाएगा कंप्यूटर साइंस का। दोनों का यहाँ पर गठबंधन हो जाता है। क्या हो जाता है? दोनों का यहाँ पर गठबंधन हो जाता है। तो यहाँ पर लॉजिक कैसा है? लॉजिक यहाँ पर ऐसा है, आप पढ़ोगे दोनों, ठीक है, पढ़ोगे दोनों, बट आपको नौकरी मिलेगी जो आपने कंप्यूटर साइंस रिलेटेड पढ़ा था उसी के आधार पे, ओके।
मेरे वीडियो पे तीन दिन पहले कमेंट आया, मैं कमेंट दिखा दूँगा एडिट करके यहाँ पर। ओके सो कमेंट वही आया, मैंने लास्ट ईयर भी यही चीज़ कही थी कि लोग पढ़ते हैं बट आपको जॉब इसी से रिलेटेड मिलती है, तो बेसिकली वो अब तक कल्चर यहाँ पे चल रहा है। तो क्या ये नेगेटिव बात है क्या? सबसे पहली पहली बात, क्या ये गलत है क्या? नहीं, गलत नहीं है, दिस इज़ नॉट रॉन्ग. अभी मेरा एक स्टूडेंट है चिन्मय, ओके चिन्मय, चिन्मय को इतना पढ़ाया लिखाया, ये उसको भेजूँगा, इस वजह से उसका नाम ले रहा हूँ ताकि उसको टॉन्ट महसूस हो, <laughs> है ना, पर्पसली ले रहा हूँ यहाँ पर। सो चिन्मय को इतना पढ़ाया लिखाया, इतना उसको सही करके वीआईटी वेलोर में अपन ने आईटी दिलवाया उसको, ठीक है, बढ़िया तरीके से एकदम सब सॉर्ट करके उसको एकदम दिलाया, एकदम ऑटोनॉमस सब सॉर्टेड अपना दिलवाया। बट चिन्मय का मन क्या था? चिन्मय का मन था इलेक्ट्रॉनिक्स इलेक्ट्रॉनिक्स इलेक्ट्रॉनिक्स। ओके, उसका मन सारा इलेक्ट्रॉनिक्स इलेक्ट्रॉनिक्स को था। उसके कहने का क्या था कि सर मुझे इलेक्ट्रॉनिक्स में मज़ा आता है। अब किसी को मज़ा आता है तो किसी की प्रॉब्लम नहीं है यहाँ पर, राइट। तो ऐसे भी स्टूडेंट्स होते हैं जिनको इलेक्ट्रॉनिक्स पढ़ने में मज़ा आता है, लाइक वो इलेक्ट्रिकल सर्किट्स का सब्जेक्ट देखते हैं, जब जब वो देखते हैं कि इंजीनियरिंग में एक सेमेस्टर में छः सब्जेक्ट है, छः सब्जेक्ट्स में से पाँच सब्जेक्ट्स इलेक्ट्रॉनिक्स के हैं, तो ऐसे लोगों को मज़ा आता है। तो अगर आपको इलेक्ट्रॉनिक्स से प्यार है तो फिर आप ऐसी ब्रांचेस ले सकते हो, बट साथ में क्या रखना, साथ में आप लोग ध्यान रखना कि आप जो इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स हैं रिलेटेड टू सी एस उनको भी आप ध्यान में दो। तो क्या होगा, इलेक्ट्रॉनिक्स से आपको प्यार है, आप पढ़ोगे बढ़िया तरीके से, आपका पॉइंटर अच्छा आएगा, है ना, क्योंकि ब्रांच आपका पसंदीदा है। बट साइड बाय साइड क्या करना, साइड बाय साइड आप अपना जो कोडिंग रिलेटेड स्टफ है, जो सी एस रिलेटेड स्टफ है, उनको संभाल के रखना, क्योंकि जॉब आपको वो दिलाएगा। तो ये भी एक कॉम्बिनेशन, अच्छा कॉम्बिनेशन यहाँ पर हो जाता है। ऐसा कॉम्बिनेशन भी लोग चूज कर सकते हैं। तो जिनको इलेक्ट्रॉनिक्स से प्यार है आप कर सकते हो, बट इलेक्ट्रॉनिक्स में जॉब नहीं मिलेगा, ये चीज़ तो पिछले तीन चार साल से चल रहा है अभी तक। जॉब आपको इसी पार्ट से मिलेगा। तो अगर आपको ये चीज़ पता चल गई तो आप शुरू से ध्यान दोगे, हाँ शुरू से ध्यान दोगे तो फिर तो ज़्यादा टेंशन लेने की बात यहाँ पर है नहीं, राइट। चलिए बात करते हैं इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के बारे में। अगेन आ जाता है शूज़ रिलेटेड टू जॉब्स। तो गूगल पे यहाँ वहाँ आपको आइडियली नज़र आता है कि जॉब होती हैं, बट वो मैं आपको बता दूं जो गवर्नमेंट जॉब्स इवन होती हैं रिलेटेड टू इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग खुलती हैं ऐसे कि पाँच साल में कुछ पाँच वैकेंसीज आएंगी। ओके, अप्लाई करने वाले कितने, साढ़े नौ हज़ार। ओके, तो ऐसा कॉन्सेप्ट हो जाता है। तो इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग सजेस्टेड ही नहीं है, सजेस्टेड वैसा ही है कि आप सीएस के साथ एड ऑन करो, आप बाहर से सीएस रिलेटेड सब्जेक्ट्स पढ़ते रहो। मैं आपको एक बात बताता हूँ, most of the electrical engineers teachers बन जाते हैं। Okay, most of the electrical engineer teaching में कन्वर्ट हो जाते हैं। अगर आपने देखा है कि आपके कॉलेज में पहला पहला चैप्टर करंट इलेक्ट्रिसिटी सिखाया गया है, पूछ रहा हूँ मैं, जनरल पूछ रहा हूँ, आपके कॉलेज में पहला पहला चैप्टर करंट इलेक्ट्रिसिटी, सेमीकंडक्टर्स, कई कॉलेजेस में ऐसा चालू होता है, शुरुआती करंट इलेक्ट्रिसिटी से होता है, तो समझ जाना आपका टीचर भी इलेक्ट्रिकल इंजीनियर है और टीचर नहीं है, क्योंकि इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में यही होता है, जॉब्स इशू है, फिर वो टीचिंग में इजीली कन्वर्ट हो जाते हैं। तो मोस्ट ऑफ द इंजीनियर्स जिनको जॉब नहीं मिलता है वो टीचर्स में आ जाते हैं, जिसमें से एक बड़ा अमाउंट हो जाता है इलेक्ट्रिकल इंजीनियर्स का। इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग सजेस्टेड नहीं है। महाराष्ट्र के स्टूडेंट्स को मैं कह रहा हूँ, इंडिया वाले गाली दे सकते हैं मुझे, वो होता भी है, उनको लगता है मैं डीमोटिवेट कर रहा हूँ, बट मैंने स्ट्रगल करते हुए देखा है। एमयू और पुणे के स्टूडेंट्स मेरी तीन इंजीनियरिंग की बैचेस ख़त्म हो चुकी हैं, आप सोचो कितने साल का एक्सपीरियंस होगा, राइट। तो वही बोल रहा हूँ। तो इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग का सिलेबस आपका सारा इलेक्ट्रिकल बेस्ड हो जाएगा, पूरा का पूरा इलेक्ट्रिकल, पूरा उसमें कुछ समझाने का ज़रूरत ही नहीं है। एसी, डीसी, ट्रांसफार्मर, जिसमें पहला पहला साल में ही सब्जेक्ट हो जाता है। बेसिक्स ऑफ इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग, ये सब्जेक्ट सभी लोगों को कंपलसरी है। फर्स्ट ईयर का मेजर में मेजर सब्जेक्ट है तो कंपलसरी सब्जेक्ट है, बट वही जॉब तो आपको उसके रिलेटेड नहीं मिलेगा, अगेन कोडिंग रिलेटेड ही जॉब यहाँ पर अवेलेबल है। सो बेसिकली अभी से जो हमारी ब्रांचेस अवेलेबल हैं, chemical engineering, textile engineering, metallurgy engineering, manufacturing engineering, ये सब ब्रांचेस लोग कब लेते हैं? सिविल इंजीनियरिंग काफ़ी लोगों का मन होता है, बट यहाँ से अगेन जॉब्स फुल इशू है, यहाँ से लेकर के खतरनाक इशूज़ ही इशूज़ हैं। तो बेसिकली यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ, कई बार क्या होता है, कई बार लोग सोचते हैं कि अपन कॉलेज को, हम ब्रांच को कॉम्प्रोमाइज़ करते हैं। ओके, कई बार लोग सोचते हैं कि अपन क्या कर देते हैं, ब्रांच को कॉम्प्रोमाइज़ कर देते हैं, अपन कॉलेज चूज़ कर लेते हैं। जैसे कई लोगों को सी ओ ई पी का क्रेज़ होता है, कई लोगों को पी आई सी टी का क्रेज़ होता है। मेरा स्टूडेंट चिन्मय, जिसका मैंने नाम लिया, पी आई सी टी लवर था वो शुरू से। एक स्टूडेंट है मेरा ध्रुव, वो सी ओ ई पी लवर था। ध्रुव को कुछ भी हो जाए, कैसे भी हो जाए, सी ओ ई पी में घुसना था। ओके, सो ध्रुव कुछ भी हो जाए, कैसे भी हो जाए, उसने मुझे बोला था कि मैं सी ओ ई पी में घुसूंगा। उसका 96 परसेंटाइल आया था, कोई भी ब्रांच तो पॉसिबल थी नहीं। तो ध्रुव ने क्या किया, ध्रुव ने ले लिया मेटलर्जी। <laughs> क्या ले लिया ध्रुव ने? ध्रुव ने ले लिया मेटलर्जी। मैं उसको समझा रहा था कि ध्रुव क्या कर रहा है, है ना, तुझे मिला है कैप राउंड टू में उसको मिल गया था अच्छा चीज़, बट उसने बोला नहीं sir I want C O E P, मुझे सी ओ ई पी में मेट-, मतलब सी ओ ई पी चाहिए। तो सी ओ ई पी उसको मेटलर्जी में इजीली मिल रहा था, तो then उसने सिलेक्ट कर लिया सी ओ ई पी मेटलर्जी। अब मैं उससे और क्यों कर रहा था कि भाई क्या कर रहा है, तो उसने बोला सर अपना ये जो है, क्या नाम है इसका, मुझे सुंदर, अपना सुंदर पिचाई, राइट। तो उसने बोला सर उसने भी तो मेटलर्जी किया है। अरे यार <laughs> अब आप ऐसा नहीं कह सकते अभी हर, मतलब ठीक है, वो ऐसा एग्जाम्पल्स आप देखोगे तो थोड़े से अजीब हो जाते हैं। फिर ध्रुव का मैसेज आया था दो महीने बाद, है ना, ध्रुव का मैसेज आया था कि सर मेटलर्जी ले तो लिया <laughs> पर क्लास में लड़कियाँ ही नहीं है। <laughs> तो मैंने बोला इशू तो रियल है भाई तेरा। <laughs> सो वही बात हो जाती है। तो अगर आप कॉलेज ब्रांच कॉम्प्रोमाइज़ कर देते तो then it is not a good thing. Civil engineering की इंट्रो, सिविल इंजीनियरिंग को इंट्रोडक्शन की ज़रूरत नहीं है। सिविल इंजीनियरिंग पूरा का पूरा हो जाता है आपका job related roads, bridges and वगैरह वगैरह। इंट्रोडक्शन का तो उसको थोड़ा सा भी ज़रूरत नहीं है। अगेन यहाँ पर भी थोड़ा सा जॉब्स का इशू है। केमिकल इंजीनियरिंग, केमिकल इंजीनियरिंग अभी अभी कुछ कॉलेजेस ने हटा दिया है। केमिकल इंजीनियरिंग मेरी बेस्ट फ्रेंड ने किया है एंड उसका जो जॉब है उसका जॉब चल रहा है फैक्ट्री में। सो उसका अभी प्लेसमेंट हुआ है एच यू एल में उसका प्लेसमेंट हुआ है। एच यू एल के यूपी में जो उनका एक नया प्रोजेक्ट आया है सो वो यूपी में है। सो इनिशियली वो थाने में रहती थी एंड अब वो उसको यूपी में रह रही है फैक्ट्री में। सो केमिकल इंजीनियरिंग में बेसिकली आपको फैक्ट्री रिलेटेड जॉब करना पड़ेगा। सो केमिकल इंजीनियरिंग में अगर आपको इंटरेस्ट है, अगर केमिकल इंजीनियरिंग में आपको पता कैसे चले कि क्या करना है कैसे करना है, सो केमिकल इंजीनियरिंग में आपको पूरा का पूरा मैन्युफैक्चरिंग एंड पूरा प्रोडक्शन होता है। मेरे चार इंटरव्यूज हैं इस ब्रांच के ऊपर, आप आराम से देख सकते हो। बट प्रॉब्लम यही है, लोगों को लगता है मैं केमिस्ट्री लवर हूँ। केमिस्ट्री लवर्स को दो ऑप्शन होते हैं, एक होता है बीएससी इन केमिस्ट्री, एक हो जाता है यहाँ पर केमिकल इंजीनियरिंग। बट मैं आपको बता दूं दोनों में दुनिया भर का फ़र्क है। बीएससी केमिस्ट्री आप तभी कर सकते हो अगर आपको फैक्ट्री में दस पंद्रह हज़ार की जॉब से खुश हो, पंद्रह बीस हज़ार मैक्सिमम से आप खुश हो। बीएससी केमिस्ट्री के बाद जो फैक्ट्री में लोग लगते हैं उतना पंद्रह बीस हज़ार ही सैलरी मिलता है, उससे ऊपर नहीं मिलता है। अगर उतने में खुश हो तो बीएससी केमिस्ट्री कर सकते हो। अगर आपको टीचर बनना है तो बीएससी केमिस्ट्री कर सकते हो तो भी ठीक है, रिसर्च करना है तो भी कर सकते हो। बट केमिकल इंजीनियरिंग में अगर आप आ गए तो ऐसा मत समझना कि सिर्फ केमिस्ट्री होगी, यहाँ पर आपको सब हो जाता है, केमिस्ट्री भी हो जाता है, फिजिक्स तो भर भर के हो जाता है, प्लस यहाँ पे तीसरा सब्जेक्ट आपका हो जाता है इकोनॉमिक्स, क्योंकि आपको फैक्ट्री को नुकसान में नहीं डालना है। सो ये तीन सब्जेक्ट्स यहाँ पर आपके हो जाते हैं केमिकल इंजीनियरिंग के अंदर। ओके, एंड यहाँ पर चार साल के बाद आपको जॉब्स मिलती हैं, अलग-अलग जगहों पे मिलती हैं, बट उसमें भी अगेन स्कैरसिटी आ जाती है। हाँ, बट मिल गई तो अच्छे लेवल पे मिलती है, पैकेज भी आपका अच्छा रहता है, पैकेज भी एक डिसेंट पैकेज आपको आठ से दस का पैकेज मिल जाता है केमिकल इंजीनियरिंग में एक फ्रेशर को, अगर आपने सक्सेसफुली इंटरव्यूज़ को क्रैक किया तो। मेरी फ्रेंड ने फर्स्ट टाइम में ही इंटरव्यू क्रैक भी कर लिया। ओके, बात करते हैं टेक्सटाइल इंजीनियरिंग के बारे में। टेक्सटाइल इंजीनियरिंग द वर्ड से ही उसका डेफिनेशन है पूरा का पूरा। तो टेक्सटाइल इंजीनियरिंग सजेस्टेड बिल्कुल भी नहीं है, वही लोग कर सकते हैं जिन लोगों का घर पे ऑलरेडी कुछ ना कुछ बिजनेस है। जैसे मेरे दो फ्रेंड्स ने फैशन डिज़ाइनिंग की, ओके, मेरे दो फ्रेंड्स ने फैशन डिज़ाइनिंग की, प्राइवेट कॉलेज से, फीस थी बारह लाख, तीन लाख एक साल की, चार साल का कोर्स चला उनका। तो एक फ्रेंड के घर वाले ऑलरेडी फैशन डिज़ाइनिंग में हैं, उनका ऑलरेडी सब कपड़ों का है, खुद की शॉप है, खुद की ब्रांडेड क्लोथ्स की शॉप है, सब कुछ है। तो अभी एक उसने जिसने फैशन डिज़ाइनिंग की उसने सीधा अपने पापा को सपोर्ट किया।
राइट। दूसरे मेरे दोस्त ने फैशन डिजाइनिंग किया है बट कुछ उसको है ही नहीं बैकअप, राइट। तो इंस्टाग्राम पे डालता रहता है कि ये ड्रेस बना के दो, वो ड्रेस बना के दो, तो हम उसको चिढ़ाते हैं कि टेलर है भाई तू तो, right, call me rude <laughs> okay, but fact है। तो इसी तरीके से टेक्सटाइल इंजीनियरिंग कुछ घर में आपका ऑलरेडी चल रहा है तब आप कर सकते हो। Same with the metallurgy engineering suggested नहीं है, लोग ब्रांच कॉम्प्रोमाइज़ करने के लिए लेते हैं, फिर आगे फ्यूचर वही है, कोडिंग वोडिंग सीख के वापस से सी एस I T में आ जाते हैं। मैन्युफैक्चरिंग इंजीनियरिंग, मैन्युफैक्चरिंग इंजीनियरिंग का क्या है, जिन लोगों को मैकेनिकल इंजीनियरिंग में नहीं मिला, आपको करनी मैकेनिकल इंजीनियरिंग है, करनी बड़े कॉलेज से है, पर आपको पता है कि परसेंटाइल कम है, है ना, आपको क्या पता है, आपको पता है कि परसेंटाइल कम है, सो बेसिकली आप क्या कर सकते हो, मैन्युफैक्चरिंग इंजीनियरिंग में यहाँ पर जा सकते हो। सो मैन्युफैक्चरिंग इंजीनियरिंग आपका हो जाता है replacement of mechanical engineering. So example तौर पे इसका वर्क कैसे होता है, तो हमारा जो टॉपर था, हमारा जो टॉपर था उसका जो बोर्ड्स में जिसका लास्ट ईयर 99 आया था एंड फाइनली वो सी उसका MHTCET में भी टॉप परसेंटाइल आया, तो उसने सी ओ ई पी में मैन्युफैक्चरिंग इंजीनियरिंग लिया, ओके, एंड उसने खुद से लिया, उसको ज़्यादा स्ट्रेस प्रेशर भी नहीं चाहिए था, तो उसने एकदम अलग ही ब्रांच ले ली मैन्युफैक्चरिंग इंजीनियरिंग। तो बेसिकली होता क्या है, अगर एक प्रोजेक्ट है, है ना, समझो मुझे कोई स्टैचू बनाना है एग्जाम्पल तौर पे, तो स्टैचू जो मुझे बनाना है तो वो स्ट्रक्चर पूरा मैकेनिकल इंजीनियर बना के देगा, बट बनाएगा manufacture engineer. Okay, so basically syllabus आपका ऑलमोस्ट सेम हो जाता है, कुछ सब्जेक्ट सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर हल्के से अलग हो जाते हैं, बाकी सारी चीज़ें ऑलमोस्ट यहाँ पर सेम ही हो जाती हैं। ओके, चलिए, सो इस प्रकार अगर मैं कंक्लूड करूं तो सीएस वालों को सिलेबस कम है, सिलेबस कम से मतलब है ज़रूरी सिलेबस है, सीएससी और सीई आपका एक ही है, IT अगर कम मार्क्स आती है तो आप IT ले सकते हो, बाकी कुछ मेजर फर्क नहीं पड़ता है, एंड गोल वही है। Artificial intelligence, machine learning, even ये जो छह ब्रांचेस हैं शुरुआत की, सबका एंड गोल वही है। सबका एंड गोल क्या है? सबका एंड गोल वही है, एक सॉफ्टवेयर कंपनी में प्रवेश। तो जो लोग भी कंफ्यूज होते हैं ये लूँ वो लूँ ऐसा लूँ वैसा लूँ, ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, कुछ भी ऐसा नहीं होगा कि आपका फ्यूचर बदल गया कि मैंने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस लिया उधर बैठा हूँ ताज होटल में, IT लिया तो इधर बैठा हूँ, ऐसा कुछ भी नहीं है। सबका स्कोप यहाँ पर सेम ही हो जाता है। इवन डेटा साइंस वालों का तो एकदम अलग ही लेवल पे जा सकते हैं, क्योंकि मैंने आपको बताया वो तो हैं ही साइंटिस्ट यहाँ पे। सो ये आपका पहला पहला कंफ्यूजन तो मैंने क्लियर कर दिया कि एंड गोल सभी ब्रांचेस का यहाँ पर, इन सभी ब्रांचेस का यहाँ पर सेम है। Further more B versus B tech का डिफरेंस मैंने आपको बता दिया। E N T C electronics वालों को मैं यही बोलूँगा, इलेक्ट्रॉनिक्स आप पढ़ के अपना पॉइंटर बढ़ा सकते हो, जॉब्स नहीं मिलती हैं, जॉब्स तो आपको कम्युनिकेशन वाले पार्ट यानी अगेन नेटवर्किंग, कंप्यूटर साइंस उसी वाले पार्ट से मिलती हैं। तो जो भी आपके सब्जेक्ट्स हैं, कोर सब्जेक्ट्स जो भी आपके हैं, उनको आप स्ट्रेंथन करो ताकि जब प्लेसमेंट्स का समय आए तो आप कंप्यूटर साइंस वाले सब्जेक्ट्स को अच्छे से आंसर दे पाओ। तो इवन एक ई एन टी सी का बंदा भी कम्पीट कर सकता है C S C S C वाले बंदे से।
ओके, कहाँ पर? जो मेजर सब्जेक्ट्स हैं, पूरे सिलेबस की बात नहीं कर रहा हूँ, मेजर सिलेबस में वो भी बंदा जॉब क्रैक कर सकता है एंड करते भी हैं लोग।